नबुस्कार आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट और मैं हूँ अभिसेक मिस्रा जहरीली सराब कांड को लेकर बिहार की राजमिती का तापमान चड़ा हुआ है मुख मंत्री नितीज कुमार की मुश्किल यह है कि उनके विरोधी पहले से जादा एक्टिव हो गए है और नितीज कुमार की मुश्किल यह भी है कि उन्होंने एक बयान दे दिया है जिसके बाद उनकी किरकिरी हो रही है उनकी फजियत हो रही है उनकी लानत मलामत हो रही है छप्रा में जहरीली सराब से 50 से ज़्यादा मोते हुई है मेडिया रिपोर्ट्स के मताविक 70 के आसपास आकरा पहुंच चुका है मरने वालों की संचा बढ़ रही है और उसी रफ्तार से फिर बैहर की राजनिती का तापमान भी चड़ रहा है ये बात हम बार-बार कह रहे हैं भारतिये जनता पार्टी आकरामक है और भारतिये जनता पार्टी कोट जाने की तैयारी कर रही है ये बात भी हम आपको बता चुके है अब बीजेपी ने ये सवाल उठाया है कि नितीशकुमार छप्रा में पहले भी जहरीली सराप से मौत हुई थी और वहां के एसपी को नितीशकुमार ने पुरुस्कृत किया था वहां के एसपी को नितीशकुमार मेडल दे रहे थे अगर मुख मंत्री नितीशकुमार ने ये नहीं किया होता तो फिर दिसम्बर में अगस्त में छपड़ा में जहरीली सराप से मौत होती है और आप मेडल दे रहे होते हैं अगर आपने ये नहीं किया होता तो फिर दिसम्बर में फिर जहरीली सराप से मौत सायद नहीं होती है नहीं होती तो भारतिय जन्ता पार्टी ने नितिश कुमार पर हमला बोला है निसाना साधा है और इस बात को लेकर सवाल उठाए हैं कि जहां जहरीली सराब से लोगों की मौत हो जाती है वहां के पुलिस अधिकारी को आप सम्मानित करते हैं वहां के पुलिस अधिकारी को आ पुरिश्कृत करते हैं उनको मेडल पहनाते हैं अगर आपने यह नहीं किया होता तो फिर मस्रक जैसी घटना देखने को नहीं मिलती लोगों की जान नहीं जाती भारते जन्ता पार्टी के प्रवक्ता हैं डॉक्टर रामसागर सिंग उन्होंने क्या कहा है सुनिये नितिश्री आपने तो विहाग में उल्टी गंगा बाहर रखी है जिसे सजा देनी चाहिए उसे आप पुरस्कार देते हैं अगस्त के महिने में एक अगस्त चार बारह और तैस अगस्त को जिस छपड़ा जिले में जहरीली सराब पीने से तैस लोगों की माउत हुई थी उस जिला के पुलीस कप्तान को आप 26 नोंबर को ग्यानभवन में कैसा ग्यान देते हैं मद्यु Miche पुरस्कार देते हैं और उसकी तारिफ मन से करते हैं तो यह तो होना ही है अगर आप तारिफ नहीं किए होते पुरस्कार नहीं दिये होते तो सा दिसंवर में मा अपने बेटे को खो देने से बचती बिध्वा नहीं औरते होती आप क्या कर रहे हैं यही आपका काम करने का तरीका है